अस्सलाम वालेकुम students, welcome back. Let's start another drug that's aspand. इसके जो वर्निक्यूलर नेम्स हैं वो देखेंगे। अंग्रेज़ी नाम जो है इसका दैट्स harmal, और लातीनी में हम इसको peganum harmala बोलते हैं, और अरबी में हम इसको harmal बोलते हैं, फ़ारसी में aspand और सिंधी में हुरमरा बोलते हैं। मॉर्फोलॉजी देखेंगे, इसकी माहियत क्या है। इसका जो हिस्से मुश्तमिला है वो इसके तुख़म हैं, बीज हैं जो हम इस्तेमाल करते हैं दवा के तौर पर। ये जो इसके तुख़म होते हैं ये राई के बराबर होते हैं और सियाह कलर के होते हैं ये। और ये जो है फलों में तीन खानों में भरे हुए होते हैं। इसकी दो किस्में पाई जाती हैं, एक तो सियाह जिसको aspand सोख्तनी बोलते हैं और दूसरा कम सियाह होता है इससे जिसको हम aspand अरबी बोलते हैं। इससे एक ख़ास किस्म की बू आती है और इसका जो मज़ा होता है वो तलख होता है। इसका जो पौधा होता है वो एक मीटर ऊंचा होता है और पत्ते जो होते हैं छोटे छोटे होते हैं लेकिन वो थोड़े लंबे होते हैं। इसके जो फूल होते हैं वो सफ़ेद जर्दी माइल होते हैं और इनमें पांच पंखुड़ियाँ होती हैं। इसका जो फल होता है वो चने के बराबर होता है और तीन खानों में वो डिवाइड करके होता है जिनमें aspand के तुख़म भरे हुए होते हैं। Aspand के पैदावारी इलाके देखेंगे कहाँ कहाँ पे कल्टीवेट किए जाते हैं। भारत में ये शुमाली हिंद में कल्टीवेट किया जाता है, पंजाब में भी इसको बोया जाता है। इंडिया से बाहर इस इसको अरब में कल्टीवेट किया जाता है, चाइना में, पाकिस्तान में और बांग्लादेश में। इसका जो मिज़ाज है वो है गर्म व खुश्क यानी हॉट एंड ड्राई। Aspand के फंक्शंस देखेंगे, अफ़आल देखेंगे इसके। ये मुक़व्वी व मुहर्रिक असाब हैं यानी nerve tonic हैं ये और नर्व्स को स्टिमुलेट करता है। और मुक़व्वी बाह हैं ये, aphrodisiac प्रॉपर्टी है इसमें। मुहल्लिल अवराम हैं, antiinflammatory हैं, मुनफ़्फ़िस बलगम हैं, expectorant, कातिल किर्म शिकम है, antihelminthic है ये। सिर्फ उनको किल नहीं करता बल्कि उनका इखराज भी करता है। मुसम्मिन बदन है ये, यानी जो एडिपोज टिश्यूज़ हैं उनको ये क्या करता है बॉडी में डिपॉजिट करता है ज़्यादा ज़्यादा। मुदर बौल व हैज़ हैं ये, डायूरेटिक और इम्यूनागॉग हैं ये। मुदर शीर हैं यानी लैक्टोगॉग हैं ये। कासिर रिया हैं ये, कार्मिनेटिव हैं ये। ज़्यादा मिकदार में लेंगे तो ये मुनव्विम है यानी सीडेटिव हैं ये, नींद लाने वाला है ये। मुसक्किन असाब हैं, nervine sedative हैं यानी इसके जो नर्व्स पे इफ़ेक्ट्स हैं वो हैं सूदिंग इफ़ेक्ट्स इसके।
इसके यूज़ देखेंगे, इस्तेमाल कहाँ कहाँ पे हम aspand का करते हैं। सफ़ूफ़ में हम ज़ोफ़ी बाह में इसका इस्तेमाल करते हैं। लकवा, फ़ालिज इसमें भी इसका इस्तेमाल होता है। वजुल मुफासिल में आर्थ्रेल्जिया में इसका इस्तेमाल किया जाता है। वजुल फ़तन में यानी लंबेगो, किसी को लंबर पेन होती है और कुनिसा में, शियाटिका में भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं। सुआल बलगमी हमराही शहद यानी प्रोडक्टिव कफ होगा किसी को तो उसमें भी हम सफ़ूफ़ फॉर्म में देंगे, लेकिन शहद के साथ। कान के दर्द में भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं, जिसको ओटैल्जिया होगा और रोगनी कुंजत में मिलाकर हम कतूर करते हैं इसका। वजुल मुफासिल में इसका इस्तेमाल किया जाता है बतौर मालिश और मुख्तलिफ़ अवराम जो होते हैं उनमें भी इसका ज़मादन इस्तेमाल किया जाता है। सरत अंजाल में इसका इस्तेमाल किया जाता है दूध के साथ और कसरत एहतलाम में इस्तेमाल होता है और जरियान में स्पर्मेटोरिया में भी इसका इस्तेमाल होता है। और किल्लत लबन यानी पुअर लैक्टेशन होगी तो उसमें भी इसका इस्तेमाल होता है। अब आप देख सकते हैं कि aspand जो है सिर्फ़ शादियों में जलाने के लिए नहीं होता है, बल्कि इससे बहुत सारे फ़वाइद जो होते हैं हासिल किए जा सकते हैं। बहुत सारी डिज़ीज़ में इसका इस्तेमाल किया जाता है। नफ़ा ख़ास जो इसका है वो अमराज़ बारिदा में है, जैसे फ़ालिज, लकवा, जो भी हमारे पास सर्द अमराज होते हैं उसमें ये बहुत फ़ायदा देता है।
और
नाफ़े और कुनिसा है ये शियाटिका में भी फ़ायदा देता है। मुज़रत जो है इसकी वो ये सर दर्द पैदा करता है और मुसल्ले हैं इसके तुरुश फल और बदल है इसका सुदाब। मिकदार खुराक जो है इसका वो है तीन से पाँच ग्राम। इसके जो मशहूर मुरक्कबात हैं वो हैं माजून aspand सोख्तनी, हुब जरियान है, ज़माद किब्रियत हैं। इसके जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो हैं हरमाइन, हरमलोल है इसमें, हरमलीन है इसमें और पेगानिन। Thank you for watching. Do like, share and subscribe.